अस्सलाम वालेकुम, welcome to the Lahore Garrison School, class ninth, lecture number nine आपका Islam subject Islamiat elective, page number forty five, हदीस नंबर ट्वेल्व। हदीस है, इन्ना मिन इजलालिल्लाहि इकरामा ज़ी शैबती मुस्लिम। तर्जमा है, बूढ़े मुसलमान का एहतराम करना अल्लाह के जलील का एतराफ़ करना है। बूढ़े मुसलमान का एहतराम करना अल्लाह के जलील होने का एतराफ़ करना है। लफ्ज़ी तर्जमा है, इजलाल जलील होने का इकरार करना, बड़ा समझना। इकराम एहतराम करना। ज़ी शैबाती बूढ़ा या बुढ़ापे वाला। इस हदीस की वजाहत करने के लिए हमारे पास पांच पॉइंट्स हैं जो हमने इसकी तशरीह में हम ऐड कर सकते हैं एज ए हेडिंग पे। ये आपको जो मैंने आप बताई हैं ये हेडिंग्स हैं और इन हेडिंग्स के साथ थोड़ी वजाहत भी बताऊंगी आपको, वो आप उसमें ऐड कर सकते हैं और रिटर्न में अपनी नोटबुक पे जब राइट करेंगे तो आप उसमें इन हेडिंग्स के हिसाब से कीजिएगा। पहली हेडिंग है माशरे में बड़ों का मुकाम, इस्लाम में बड़ों का मुकाम। फिर थोड़ी सी वजाहत आ जाएगी बाहवाला हदीस में। फिर हज़रत मूसा का उसमें एक वाक़या बताया जाएगा। फिर एंड पे आपको हासिल कलाम। अब आते हैं दोबारा बेटा इसकी वजाहत की तरफ आते हैं। सबसे पहला टॉपिक है हमारे पास माशरे में बड़ों का मुकाम। इस्लाम उम्र में बड़े लोगों के एहतराम का हुक्म देता है और जो लोग बुढ़ापे को पहुंच जाएं और उनके बालों में सफ़ेदी आ जाए तो वो और ज़्यादा एहतराम के मुस्तहिक करार दिए गए हैं। इस्लाम कहता है, हमारा दीन हमें क्या सिखाता है कि हम बड़ों का एहतराम करें और जो लोग बुज़ुर्ग हो जाते हैं उनके बालों में सफ़ेदी आ जाती है तो उनके सफ़ेद बालों का लिहाज़ करते हुए हम उनको समझ जाना चाहिए कि ये एहतराम के काबिल हैं। हदीस में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बूढ़े मुसलमान के एहतराम को अपने दिल में अल्लाह ताला की बुज़ुर्गी के एतराफ़ का हिस्सा करार दिया है। गोया जो शख्स किसी बूढ़े मुसलमान की इज़्ज़त करता है वो अपने दिल में अल्लाह ताला की अज़मत किबरियाई और बुज़ुर्गी पर ईमान रखता है। हमारे इस लाइन में ज़ाहिर होता है कि ये जो हदीस जिसका हम एक्सप्लेनेशन कर रहे हैं, जिसकी तशरीह वजाहत बयान की जा रही है, इसी के अकॉर्डिंग हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बूढ़े मुसलमानों के एहतराम को अपने दिल में अल्लाह ताला की बुज़ुर्गी के एतराफ़ का हिस्सा करार दिया है। नेक्स्ट टॉपिक है हमारे पास मुआशरे में बड़ों का मुकाम। लिखने में हेडिंग वो नीचे हो चुकी, पहले इस्लाम में बड़ों का मुकाम है और दूसरे नंबर पर आएगा माशरे में बड़ों का मुकाम। माशरे में अगर बुज़ुर्गों की इज़्ज़त का ख़्याल ना रहे तो बेरा बेराह रवी शुरू हो जाएगी। और बुज़ुर्गों के एहतराम और इनके तजर्बात ज़िंदगी से फ़ायदा उठाने का जज्बा नापैद हो जाएगा। मतलब कोई भी बुज़ुर्गों का इज़्ज़त और एहतराम नहीं करेगा, ना उनसे कोई सीखेगा और उनको कोई भी इज़्ज़त नहीं दी जाएगी। तो माशरे में बदमज़गी पैदा हो जाएगी, माशरा ख़राब होना शुरू हो जाएगा। बूढ़े इसलिए एहतराम के मुस्तहिक हैं कि वो नौजवानों से उम्र में बड़े हैं, इल्म व तजर्बे में फ़ाइक हैं और नेक होने की सूरत में अमल में भी इनसे आगे हैं। और अल्लाह ताला के यहाँ भी उनका ऊँचा मुकाम है, इसलिए बूढ़े मुसलमान का एहतराम अल्लाह की बुज़ुर्गी का एतराफ़ है। क्योंकि जो किसी बुज़ुर्ग की इज़्ज़त करता है, दरअसल वह बुज़ुर्ग व बरतर अल्लाह ताला की इज़्ज़त व तकरीम का एतराफ़ करता है। नेक्स्ट इसकी मज़ीद वजाहत एक हदीस के हवाले से करते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, वो शख्स हम में से नहीं जो हमारे छोटों पर रहम नहीं खाता और बड़ों का एहतराम नहीं करता। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फ़रमाते हैं? इस हदीस से ज़ाहिर होता है कि हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ों का एहतराम करने के साथ साथ छोटों के साथ शफ़क़त का भी दर्स दिया है। शफ़क़त करने पर भी तलकीन फ़रमाई है। इसका एक वाक़या है, एक दफ़ा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने कुछ सहाबा कराम के हमरा मदीना मुनव्वरा की एक गली से गुज़र रहे थे। सामने से एक बूढ़ा आदमी निकला। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसे देख कर रुक गए और उसका उस वक़्त तक इंतज़ार किया जब तक वह दूसरी गली में मुड़ ना गया। सहाबा कराम ने अर्ज़ की कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो तो यहूदी हैं, तो आपने इतना खड़े होकर उसका इतना इंतज़ार क्यों किया, इतने एहतराम किस लिए? हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, कोई भी हो, चाहे वो काफिर हो चाहे मुसलमान, बूढ़े आदमी का एहतराम करना चाहिए। तो आपको इस हदीस और इस वाक़े से ये अंदाज़ा कर लेना चाहिए कि बूढ़े आदमी का एहतराम करना हम पर कितना लाज़िम है। उसमें कोई कोई भी मज़हब को सामने नहीं रखा जाएगा, बस कि उसकी बुज़ुर्गी का एहतराम करते हुए हमने उनको इज़्ज़त देनी है। नेक्स्ट है हमारे पास टॉपिक हज़रत मूसा का वाक़या। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम लिखा हुआ बेटा, ये टाइपिंग में थोड़ी मिस्टेक है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जो दरमियान वाला उसको गलत कर दीजिए, कट कर दीजिएगा, ये वर्ड है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़या है।
हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोह तूर पर अल्लाह ताला से हम कलाम होने के लिए जाया करते थे मतलब अल्लाह ताला से बातें करने के लिए, उनसे डिस्कशन करने, कोई भी बात को मसला पूछने के बताने के लिए। जैसे दूसरे नबी पर तो वही नाजिल होती थी तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम वही के साथ साथ आप ख़ुद जाकर अल्लाह ताला से हम कलाम हुआ करते थे। इसी तरह कहते हैं कि अल्लाह ताला से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से हम कलाम होने के लिए जाया करते थे और घर में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की बूढ़ी वालिदा इनके लिए दुआ किया करती थी। जब उनका इंतकाल हो गया, किनका? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा का। तो अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से फ़रमाया, ए मूसा, अब ज़रा संभल कर बात किया करो, क्योंकि पहले तुम्हारी बूढ़ी वालदा तुम्हारे लिए दुआ किया करती थी और मुझे उसके सफ़ेद बालों से शर्म आती थी। अब आप इस वाक़े को गौर से समझें। इस वाक़े से ये ज़ाहिर होता है कि बूढ़े बुज़ुर्ग और उम्र रसीदा लोग अल्लाह ताला के सामने भी बड़ी कदर मंज़िलत रखते हैं। दोबारा से अगर आप सुनना चाहते हैं तो इस वाक़या को कि जब भी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के पास हम कलाम होने के लिए जाते थे तो उनकी बूढ़ी वालिदा पीछे से उनके लिए दुआ किया करती थी। जब उनका इंतकाल हो गया तो अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से फरमाया, ए मूसा अलैहिस्सलाम, अब ज़रा संभल कर बात किया करो, क्योंकि पहले तुम्हारी बूढ़ी वालदा तुम्हारे लिए दुआ किया करती थी और मुझे उसके सफ़ेद बालों से शर्म आती थी। अब इसे और मज़ीद इसकी वजाहत करते हैं, देखते हैं कि अल्लाह ताला भी कहता है कि हमें बुज़ुर्गों का इज़्ज़त एहतराम करना चाहिए, क्योंकि इस ऊपर दर्जा वाला वाक़े से ज़ाहिर होता है कि अल्लाह ताला भी बुज़ुर्गों की इज़्ज़त करता है। इसलिए जो लोग उनसे कम उम्र के बच्चे हैं, उनका एहतराम वाजिब है। नेक्स्ट है बेटा, हमारे पास लास्ट टॉपिक हमारे इस हदीस का जो हासिल कलाम है, वो ये है कि मुआशरा अफराद से मिलकर बनता है मतलब मुआशरा अफराद का मजमुआ है। ये इसी सूरत में खुशगवार बुनियादों पर इस्तवार हो सकता है जब उसके अफराद एक दूसरे का एहतराम करें। छोटे बड़ों, बूढ़ों का एहतराम करें और बड़े छोटों पर रहम करें, उनसे शफ़क़त से पेश आएँ। आज जो छोटे हैं, कल इन पर भी बुढ़ापा आने वाला है। आज वो अपने से बड़ों का एहतराम करेंगे तो उनका भी कल एहतराम किया जाएगा। इसी तरह ये हमारा हासिल कलाम यही है कि माशरे में अगर बुज़ुर्गों की इज़्ज़त का ख़्याल ना रहे तो माशरा ख़राब होने लगता है। तो माशरे में बुज़ुर्गों के एहतराम की तालीमात पर और बच्चों को इनकी हदायत देनी चाहिए। बच्चों को समझाना चाहिए कि हमारे, हमारी ज़िंदगी में बड़ों का किरदार क्या है और उनकी ज़िंदगी का हमारी ज़िंदगी में कितना किरदार है और उनकी इज़्ज़त हमारे लिए कितनी अहमियत रखती है। उनकी ज़िंदगी, अगर वो लोग, अगर बड़े बुज़ुर्ग वो नेक भी हैं तो इस सूरत में हमारा बहुत ज़्यादा ज़्यादा हक बनता है कि हम उनका, उनकी बातों पर अमल करें, उनको फ़ॉलो करने की कोशिश करें और उनके नेक अमाल से हम भी सीखें। इसी तरह आपने इसकी अहादीस से और इसके हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के वाक़ये से आपको पता चल गया होगा, अंदाज़ा हो गया होगा कि हमारा दीन, हमारा रब और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बड़ों का एहतराम करने पर कितने, कितना ज़ोर दे रहे हैं। उनकी नज़र में भी बड़ों का एहतराम करना कितना ज़रूरी है, बहुत अहम है। तो इसी तरह हमें भी इसे सबक सीखना चाहिए। तो बेटा आज का हमारा ये टॉपिक यहीं पे कंप्लीट होता है। नेक्स्ट लेक्चर के साथ हाजिर होंगे। अल्लाह हाफिज़।